कि नाव आज हम बात करनेवान है सर्कल और उसके पार्ट के बारे में सबसे मेला सर्कल है क्या है अब सभी को पता है यह कुण सी चीज है जिससे आप सर्कल रो करते हैं सो चलिए आगे बात करते हैं सर्कल is a collection of points where all the points are equidistance from the given point is called center point यह रहाँ आपका center point वहाँ से equal distance पे बहुत सारे points से बनता हुआ एक सर्कल जैसे आप यह देख सकते हैं इसे हम कहते हैं circle और इसका center point यह रहा circle एक round shaped figure है जिसके कोई भी corners नहीं है और इसके कोई भी edges नहीं है आगे में बात करने वालों आप लोगों के साथ इसके center point के बारे में जो center में point होता है उता हम center point कहते हैं it's simple second हम बात कर रहे वाले हैं उसके circumference यह जो boundary line आपको दिख रहे हैं जिसके ओपर यह इंसान दोड रहा है यह boundary line है जिसे हम कहते हैं circumference the total length of the boundary line is called circumference आगे हम बात करेंगे और एक और body part के बारे में जिसे हम कहेंगे radius यह center point है center point से लेकर आप circle के circumference के ओपर कोई भी एक point को जोड़ दो और एक line बना दो जिसे हम कहेंगे radius ठीक है ऐसा जरूर नहीं कि एक की radius है एक circle में आप एक से ज आपके हम बात करने वाले next topic के बारे में उस topic का नाम है हमारा diameter एक तरफ है circle पे और सामने दूसरा point है circle के दूसरी तरफ दोनों के दोनों point यहाँ पर और yahाँ पर circle के उपर है और वो point center point को चूख के निकल रही है इसलिए उसे diameter कहते हैं जो center point को चूख के निकले अभी ये हैं diameter की छोटी बहन जिससों हम कहेंगे cord, cord में दो points होते हैं, circle के ओपर जिसको join करती होगी line है, but यह center point को join नहीं कर रही है तो center point को connect ही नहीं कर रही है और line सीरी सीरी चली जा रही है उसे हम कहेंगे cord, अभी हम बात करने वाले हैं arc के बारे में arc is a part of circumference यह आप देख सकते हैं circumference मतलब यह पूरी जो circle line है, उसका छोटा सा एक टुकडा तो यहाँ suppose हम जो a so a से लेकर जो b वाला जो हिस्सा है, उसे हम कहेंगे small arc और बागी का यहाँ से जो बचा है b से लेकर यह बड़ा वाला जो हिस्सा है उसे कहेंगे bigger arc इसे कहते हैं sector, एक हिस्सा यह आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक radius है, यहाँ पर भी दूसरी radius है, और उसके अंदर का जो पूरा area है, जिसको हम कहेंगे sector, यह छोटा वाला है और बागी का यह जो हिस्सा है जो बागी का हिस्सा बचा है उसे हम बड़ा वाला sector कहेंगे means there are two sectors, one is a small and one is a big आप यह example के तोर पर पीजा देख लो, पीजा का आप ऐसा टुकड़ा तोड़के खाते हो, तो उससे हम कहेंगे small sector और जो बागी का पीजा बचा है दो टुकड़े में डिवाइड कर रहा हूँ आप देख सकते हैं, यह एक पीस यह है यह एक पीस है और दूसरा यह जो ब्लैंक वाला पीस है बड़ा वाला पीस यह वाला पूरा का पूरा तो दोनों को हम कहेंगे segment, यह smaller segment है और यह bigger segment है for example ले लो एक biscuit biscuit को आप अगर यहां से तोड़ोगे तो यह चोटा पीस और यह बड़ा पीस तो यह चोटा पीस है उसे हम कहेंगे small segment और जो बड़ा पीस है उसे हम कहेंगे big segment तो यह थे हमारे body parts of circle hope आपको समझ में आया होगा मिलते हैं next video में तिल देन बाबाई